देश और दुनिया से जोड़ी हर छोटी और बड़ी अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें चिस न्यूज और किसी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बैल आइकन को दबाना नहीं भोलें नमस्कार दोस्तों मैं आचारिया बिनोत भरद्वाज आपका श्वागत करता हूँ आप देख रहे हैं सबसे तेजी से बढ़ता डिजिटल चैनल एचेस न्यूज इस पे मैं रोजाना लेके आता हूँ गुड़लक रासीफल जिससे आपके दिन की सुरुवात अच्छी हो और आपके जीवन में खूब तरक्की मिले लेकिन इस कारिक्रम को देखने के लिए जरूरी है आप इस कारिक्रम को लाइक, सेर, सस्क्राइब जरूर करें हमें यूँ ही अपना प्यार देते रहें आज का पंचांग बिक्रमी संबत 2076 आश्विन मा शुक्ल पक्ष आज का सुर्योदे 6 बज के 17 मिनट पे होगा आज का दिन सोमवार है आज दुतियाति थी है दोपहर 4 बज के 49 मिनट तक इसके बाद तृतिया तृति का मान है आज का नचचत्र चित्रा है दोपहर 4 बज के 30 मिनट तक रहेगा इसके बाद स्वाती नचचत्र का मान है आज का अबजित महूरत दोपहर में 11 बज के 47 मिनट ते प्रारंब होके 12 बज के 35 मिनट तक रहेगा आज का सुभू महूरत दिन में 2 बज के 9 मिनट ते प्रारंब होकर के दोपहर 2 बज के 56 मिनट तक रहेगा आज का राहुकाल सुबा 7 बज के 45 मिनट से प्रारम होकर गे 9 बज के 14 मिनट सुबा तक रहेगा अगर आज आप पूर्विकी ओर यात्रा करने का प्लान कर रहे हैं तो आज पूर्विकी ओर दिशासूल है आवस्यक यात्रा होने पे दरपन देख के यात्रा करेंगे तो दिसासूल का परिहार होगा आज का तेवहार आज नवरात्र का दूसरा दिन है दूसरे दिन में माता ब्रह्मचारनी का पूजन किया जाता है ऐसा सास्त्रों में कहा गया है अर्था जो मा ब्रह्म की तरह आचरन करे उशे ब्रह्मचारनी कहा गया है मा ब्रह्मचारनी की महिमा किसी से छुपी नहीं है आप इनके आसिरबाद को पाके जीवन में ज्यान हासिल करते है मा ब्रह्मचारनी की कथा जीवन के कठिन से कठिन छड़ों में भक्तों को सबल बना देती है दुरगा के दूसरे रूप में मा ब्रह्मचारनी की पूजा करने से ज्यान बैराग्य की प्राप्ति होती है अब बात करते हैं मेश से लेके मीन तक के राशी फल की मेश रासी आज के दिन चंद्रमा सात्वें भाव में होने के कारण परिवार के साथ आज आप पिकनिक मना सकते हैं आविवाहित लोगों को वीवा का प्रस्ताव आ सकता है ब्यापारियों के लिए संजुक्त ब्यापार से धन आगमन की संभावनाएं बेल्कुल बनी हुई है आज के दिन क्या करें जीवन साथी को कोई उपहार देके ओम दुम दुरगा देब्याईना महा इस मंत्र का पाठ करके दिन की सुरुवात करके देखें दिन सुब होगा आज के दिन का सुब अंक नव आज के दिन का सुब अंक सुबरंग लाद ग्रसवराती इस मंत्र का तीन बार प्राता काल पाट करके दिन की सुरुवात करके देखें, जितने भी विग्न बाधाएं हैं, शब शमाप्त होंगी, आज के दिन का सुभ अंग एक है, आज के दिन का सुभ रंग शफिद। बच्चों की ओरते कोई सुभ समाचार प्राप्त हो शकता है, प्रेम संबंध में सफलता प्राप्त होगी, बिद्या अध्यन के लिए आज का दिन स्रेष्ट साबित हो सकता है, यदि आप अपने कारियों को पूरी लगन, इमानदारी और निश्ठा पूर्बक करेंगे तो निश्चित रूप से कारियों में शफलता प्राप्त होगी, आज के दिन क्या करें, छोटे बच्चे को कुछ उपहार देके, दिन की सुरुवात करके देखें, दिन सुभ होग आज के दिन का सुभ अंक दो, आज के दिन का सुभ रंग हरा करकरासी आज के दिन घर में प्रसन्नता का वातावरन बना रहेगा, धन आगमन के संकेत बने हुए हैं प्लाट या कोई प्रापर्टी खरीदना चाहते हैं तो आपके लिए लाब का सौधा साबित हो सकता है आज के दिन क्या करें ओम चंद्राय नामाहा इस मंत्र का साथ बार प्राता काल जब करके दिन की सुरुवात करके देखे समस्त बिगनों का समन होगा आज के दिन का सुभ अंक तीन आज के दिन का सुभ रंग शफिद शिंगरासी आज कड़ी मेहनत का दिन साबित हो शकता है उद्देश की प्राप्ती के लिए कड़ा संघर्श भी करना पड़ तकता है आज के प्रयास असफल नहीं होंगे किन्त पूरी निष्ठा पूरे विश्वास के साथ कारे करने की आवशकता है आज के दिन कोई सुभ समाचार प्राप्त हो सकता है आज के दिन क्या करें अत्यधिक उस्सा से बचने की जरूरत है ओ महा बीराय नमा इश्व मंत्र का पांच बार आप राता काल पाट करके दिन की सुरुवात करके देखें दिन सुभ होगा आज के दिन का सुभ अंक एक सुभरंग सुर्ख लाग कन्यारासी आज का दिन संग्रा तथा निवेश के लिए वेह सुभ साबित हो सकता है यदि किसी घर या प्रॉपर्टी में निवेश करना चाहते हैं तो आज का समय अति उत्तम तथा मंगल कारी शिद्ध हो सकता है अपनी बाणी के द्वारा किसी भी व्यक्ति का मन मोह शक्ते हैं या ऐसा कह सकते हैं कि अपने मुश्किल से मुश्किल कारियों को अपनी बाणी के माध्यम से आसान बना सकते हैं आज के दिन क्या करें एहंकार की भासा बोलने से बचना होगा ओम सरश्ष्वत्या इनमा इस मंतर का 11 बार आप पाठ करके दिन की सुरुवात करके देखें दिन सुभ होगा आज के दिन का सुभ अंक दो आज के दिन का सुभ रंग हरा तुला रासी आज पूर्णता का दिवस है हर कारे में आपको शफलताएं प्राप्त हो शक्ती हैं व्यापारी लोग आत्म विश्वास से अपने कारे को शंपन्न करेंगे तो खूब धन कमा शक्ते हैं जीवन साथी का भरपूर शायोग भी प्राप्त होगा तो आज के दिन क्या करना है? अत्यधिक उस्सा से बचना है शाथी साथ ओम नमो नारायनाय ग्यारा बार नारायन के इस महामंत्र का पाट करके दिन की सुरुवात करके देखें भगवान लक्समी नारायन की किरपा से शब सुब होगा आज का सुब अंकतीन आज का सुबरंग रेशमी शफित ब्रिश्चिक रासी आज के दिन चंद्रमा बारहे भाव में होने के कारण कुछ आत्म विश्वास में कमी महसूस हो सकती है तो क्या हो सकता है? फजूल धन खर्ची भी हो सकती है इसलिए फजूल धन खर्ची से बचने किया हो सकता है नहीं तो आर्थिक तंगी का भी सामना करना पड़तकता है खान पान के मामलों में विशे सावधानी बढ़तने की जरूरत है जीवन साथी को नाराज ना करें अन्य था आने वाले जीवन में करवाहट आ सकती है तो आज के दिन क्या करें? क्रोध में आके कोई निर्णे ना लें ओ महा लक्षमे इनामा इस मंत्र का 108 बार 50 बार पाठ करके घरते निकलें माता लक्षमी की क्रपा प्राप्त होगी आपके जीवन में अर्थ प्राप्त होगा आज का सुभ अंक चार शुवरंग लाल गनूरासी आज के दिन चंद्रमा एका दस्भाव में होने के कारण प्रतेक छेत्रों से धन प्राप्ती की संभावनाएं अच्छी बनी हुई है एसा का सकते हैं कि आज के दिन आपके सुपन की इच्छाएं जो आप कभी सुपन में देखा करते हैं वो इच्छाएं भी पूर्ण हो शक्ती हैं भाई बहिनों का सायोग प्राप्त होगा शमाज में मान सम्मान प्राप्त होगा आज के दिन क्या करें? कारियों को पूरी लगन के साथ करने की आव सकता है शाथ ही ओम कुवेराय नमहा इस मंत्र का पांच बार पाठ करें भगवान कुवेर का आसिर बाद मिलेगा और आज का दिन भी आपका सुभ होगा आज के दिन का सुभ अंक पांच, आज के दिन का सुभ रंग पीला मकर राशी आज के दिन अधिकारियों या अपने से बड़े बुजर्गों का शहयोग प्राप्त होगा ब्यापारी वर्ग के लोग अपने ब्यापार को विस्तार करने की योज़ना बना सकते हैं आज के दिन बच्चों के ब्योहार से कुछ असंतुष्टी बन सकती है ऐसा कह सकते हैं कि आज अन्य स्रोतों से आपको आय प्राप्त होने के विशेस योग बने हुए हैं आज के दिन क्या करें, अपने से स्रेष्ठ व्यक्तियों की राय को प्रात्मिक्ता दें, और साथ ही साथ, ओम नमस्शिवाई इस मंत्र का 21 बार पाट करके दिन की सुरुवात करें, दिन सुब होगा, भगवान भोले नात की कृपा प्राप्त होगी, आज के दिन का सुब अंकछे, आज के दिन का सुब रंग काला कुम्बरासी, आज के दिन सफलता प्राप्ती का योग बना हुआ है, भाग्य का साथ मिलता रहेगा, एशा कहशकते हैं कि समस्त कारियों में सफलताएं जरूर प्राप्त होंगी, आपका स्वास्त अच्छा बना रहेगा, घर में प्रसन्नता का माहौल बना रहेगा, आज के दिन क्या करें, आज के दिन भगवान स्री हरी विश्णु का ध्यान करके, अपने पास वाले मंदिर में अपना मथ्था टेक करके, दिन की सुरुवात करके देखे, दिन सुब होगा, आज के दिन का सुब अंकसात, आज के दिन का सुब रंक काला, मीर लासी, बहुत दिनों से रुका हुआ धन वापस प्राप्तो हो शकता है धन संग्रा करने के लिए आज का दिन उत्तम साबित हो सकता है जरूरत मंद लोगों की सहयता करें लेकिन गाड़ी चलाते समय आपको सावधानी बरतने की आवसेकता है आज के दिन क्या करें? स्वास्त का ध्यान दें, साथी साथ ओम काल भैरवायनामा इस मंत्र का तीन बार पाठ करके दिन की सुरुवात करें, दिन सुब होगा आज के दिन भगवान काल भैरो, आपके समस्त बिगनों का अंत करेंगे आज के दिन का सुब अंक नौ आज के दिन का सुब रंग पीला आज का यह कारिक्रम यही समाप्त होता है मैं आपके लिए फिर लेके आऊंगा गुडलक रासी फल लेकिन पॉल्टिक्स, स्पोर्ट, बिजनेस की खबरों को देखने के लिए आप हमारे साथ बने रहें मित्रों यह प्रोग्राम आपको कैसा लगा आप निश्चित रूप से कमेंट के माध्यम से या हमारे इमेल के माध्यम से हमें सूचित कर सकते हैं आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार